जब भी कुछ स्पाइसी खाने का मन करता है ना तो मेरा मन करता है कि मैं पनीर बनाती हूँ। कुछ बढ़िया सा एकदम लाजवाब। तो यार पनीर बनाने के लिए मैं यहाँ क्या कर रही हूँ ना, पहले तो मैंने एक लीटर दूध, मैंने सोचा कि यार बहुत सारा बनाती हूँ ना, काफ़ी दिन चल जाएगा। <laughs> वैसे आप ऐसा करते हो क्या कि एक बार सब्ज़ी बना ली उसके बाद उसे रखा काफ़ी दिन तक? वैसे ऐसा करना नहीं चाहिए हाँ। तो यहाँ मैंने क्या किया ना, वन लीटर मिल्क लिया है और उसके बाद ना इसको मैंने अच्छे से फाड़ा है। किससे फाड़ा है? तो मैंने यहाँ पे दही लिया था, एकदम खट्टा वाला, जो एकदम अति का खट्टा था, मतलब बहुत ज़्यादा खट्टा था। आप चाहो तो नींबू ले सकते हो, विनेगर ले सकते हो बस, और इसको अच्छे से फाड़ सकते हो। अब क्या करो ना, मसलिन क्लोथ ले लो, मेरे पास अभी क्लोथ था नहीं, मैंने यहाँ पे छन्नी में डाल दिया। उसके बाद इसका मैं अच्छे से ना पानी निकाल लूँगी और उसके बाद मेरा काम बन जाएगा। और अब यहाँ मैंने क्या किया, तब तक ये ठंडा होगा ना पनीर, मैंने यहाँ पे कढ़ाई में डाले हैं खूब सारे गरम मसाले, वो भी किस में, सरसों के तेल में। सरसों के तेल की तो बात ही अलग है, उसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहो तो रिफाइंड में भी बना सकते हो। उसके बाद मैंने डाले हैं यहाँ बड़े बड़े कटे प्याज, थोड़ी सी यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और कह सकते हैं यार जिंजर भी डाली है, गार्लिक भी डाला है। और ये जो मेलन सीड्स होते हैं ना, ये मस्क मेलन, खरबूजे, तरबूज के जो बीज होते हैं ना, वो डाला है, वो उससे ग्रेवी काफ़ी अच्छी बन जाती है। और उसके बाद मैंने यहाँ डाला है काजू, थोड़ी सी मैंने यहाँ पे लाल वाली जो मिर्च है ना साबुत, वो भी डाल दी है और इसे अच्छे से ना घुमा दिया है, मतलब अच्छे से मिला दिया है। और ऐसा मिलाने के बाद ना आपको इसे मिलाते जाना है, क्योंकि ना जो प्याज है जब वो धीमे धीमे पकता है ना तो उसका स्वाद और भी अच्छा हो जाता है। लेकिन हाँ, ये रेसिपी बनाने से पहले ना अच्छे से खाना खा लेना, क्योंकि इसके लिए चाहिए पेशेंस। और उसके बाद डाल देना है इसमें लाल लाल टमाटर। आजकल मार्केट में ना लाल टमाटर अच्छा खासा आ रहा है, तो वो डाल सकते हैं, बड़ी मस्त ग्रेवी बनती है इसमें। तो उसके बाद मैं डाल रही हूँ उसमें पानी, नमक और क्या डाला मैंने इसमें अभी, काश्मीरी लाल मिर्च। और बस इसे अब क्या करना है ना, पकने देना है, इसको अच्छे से बॉईल मार देना है। आप चाहो तो प्रेशर कुकर में भी इसको पका सकते हो, बहुत जल्दी पक जाता है। लेकिन मैंने कहा चलो ठीक है यार, कढ़ाई में बनाती हूँ, उसका अलग मज़ा है। तो देखो पनीर यहाँ अच्छे से ठंडा हो गया था, मैंने इसे कट कर लिया। फिर जो मैं भी कढ़ाई में पका रही थी ना, वो जब ठंडा हो जाएगा ना, उसको फिर पीस लेना है आपको। तो यहाँ पीसने के बाद मैं क्या कर रही हूँ ना, पैन में डाल रही हूँ फिर से सरसों वाला तेल, काश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा यहाँ हल्दी, और हाँ एक और चीज़ कलौंजी, जिसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, स्पेशली नान में बहुत अच्छा टेस्ट लगता है उसका। उसके बाद क्या करना है ना, आपको यहाँ डाल देना है शिमला मिर्च और प्याज। मैंने यहाँ शिमला मिर्च प्याज इसलिए लेना है क्योंकि कभी-कभी पनीर की सब्ज़ी देखी है ना आपने, हांडी पनीर, kadhaipaneer, इन सब में ऐसा पड़ा होता है, तो मैंने भी डाल दिया। मैंने कहा चल चलता है यार, सब्जियाँ पनीर से ना ग्रेवी में लगता है ना कम कम कुछ कमी कमी सी लग रही है, तो वेजीज भी डाल दो, इसी बहाने खा ली जाएंगी। तो अब मैंने क्या किया ना, हर चीज़ों को मिलाने के बाद इसमें नमक भी डाला है, जिसमें तीनों चीज़ों में नमक पड़ जाए अच्छे से।
जब ये सब चीज़ें पक जाएंगी इनको हटा देना है, फिर पैन खाली कर लेना है, पैन में डालना है फिर से सरसों का तेल। उसके बाद ना कुटी हुई जो धनिया होती है ना वो डालेंगे हम यहाँ पे और थोड़ी सी कलौंजी डालेंगे और इसको बढ़िया से जला देंगे। सही बात है, लिटरली जलाना है इसको यहाँ पे। और उसके बाद ना मैं यहाँ डाल रही हूँ बिल्कुल बारीक तो नहीं कह सकते हाँ, लेकिन थोड़ा सा अच्छा कटा हुआ प्याज, फिर थोड़े से मोटे कटे हुए टमाटर जिसमें वो दिखे ग्रेवी पे ना, वो बड़ा अच्छा लुक देता है। और उसके बाद इसे पका लेंगे थोड़ा सा बहुत नमक वमक डालकर। और उसके बाद ना अब जो हमारी ग्रेवी थी ना, जो हमने पीसी थी, वो हम यहाँ पे डाल देंगे। और ब्लेंडर को ना अच्छे से धुल वुल के कोने कोने से उसकी ग्रेवी निकाल निकाल कर हम पैन में पलट देंगे, जिसमें क्या हो ना, ये इतनी अच्छी टेस्टी और इतनी महंगी ग्रेवी है ना, वो वेस्ट ना हो। <laughs> तो ढक्कन ढक्कन में भी खूब सारी ग्रेवी लग जाती है। तो सब चीज़ें ना निकाल के हमें डाल देना है पैन में और इसे बहुत ही कम पकाना है क्योंकि ऑलरेडी सब पका हुआ है यार, तो इसलिए मैं थोड़ा सा पका रही हूँ क्योंकि मैंने डाला है पानी इसमें, तो बस हल्का सा पक जाए। उसके बाद मैं यहाँ डाल रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च और फिर उसके बाद मैं यहाँ डालूँगी थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, क्योंकि ना उसके बिना तो ये अधूरा है। और काली मिर्च के पाउडर के बाद मैं थोड़ा सा यहाँ डालूँगी गरम मसाला और हरी मिर्च डालूँगी। बस काम ख़त्म नहीं हुआ अभी यहाँ पे। अब यहाँ मसाले का काम ख़त्म हो गया आपका। अब आपको यहाँ डालना है जो आपने अभी फ्राई किया था, ये जो पनीर था, प्याज था, कैप्सिकम था। और उसके बाद ना आप सब चीज़ों को अच्छे से मिला दो। बस इस बात की देरी थी। जब सब चीज़ें अच्छे से मिल जाएंगी ना तो आपको बहुत कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, इतना ही काफ़ी है। और ये टेस्ट जो है ना वो बहुत ही गज़ब देगी, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आने वाला है इससे। और रेस्टोरेंट भी फेल है, जो शादी में बनता है ना यार, उसकी तो बात ही अलग होती है। वो इतना टेस्टी खाना होता है, पता नहीं कैसे बनता है, लेकिन वो ऐसे ही बनता है, उसके लिए टाइम लगता है। और बस धनिया पत्ती ज़रूर पड़ी होती है उसमें, तो वो डालने के बाद ना बस तैयार है। खाओ पियो मज़े करो और खुश रहो।